नमस्कार, आप देख रहे हैं GSTV अंदर की बात के साथ मैं मनोज। बोर्ड के छात्रों के लिए एक बड़ी खबर सामने आई है। अब बोर्ड की परीक्षा साल में दो बार आयोजित की जाएगी। इसको लेकर धर्मेंद्र प्रधान ने एक बड़ी जानकारी साझा की है। क्या है नया फॉर्मूला, कैसे नए नियमों से होगा छात्रों को लाभ, देखते स्पेशल रिपोर्ट अंदर की बात में।
केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने घोषणा की कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार नया पाठ्यक्रम तैयार है और 2024 शैक्षणिक सत्र के लिए इसके लिए पाठ्य पुस्तकें विकसित की जाएगी। वहीं बोर्ड परीक्षाएं साल में दो बार आयोजित की जाएगी। धर्मेंद्र प्रधान ने इस बयान के बाद माना जा रहा है कि जल्द ही संबंधित बोर्ड्स की तरह से साल में दो बार परीक्षाओं को आयोजित कराने के लिए निर्देश जारी किए जा सकते हैं। एनसीएफ के मुताबिक बोर्ड परीक्षा साल में दो बार आयोजित की जाएगी और छात्रों को सर्वश्रेष्ठ स्कोर बनाए रखने की अनुमति दी जाएगी। ऐसा यह सुनिश्चित करने के लिए किया जा रहा है ताकि छात्रों को अच्छा प्रदर्शन करने के लिए पर्याप्त समय में और अवसर मिले। इसके बाद छात्र उन विषयों की बोर्ड परीक्षा दे सकते हैं जिन्हें उन्होंने पूरा कर लिया है और जिनके लिए वे तैयार होते हैं। बोर्ड परीक्षाएं महीनों की कोचिंग और याद करने के बजाय अचीवमेंट पर फोकस होंगे। कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं के छात्रों को अब से दो भाषाएं पढ़नी होगी और कम से कम एक भाषा भारतीय भाषा होनी चाहिए। वहीं ये भाषाएं विषयों की पसंदगी स्ट्रीम तक सीमित नहीं होगी। अब इस साल में बोर्ड परीक्षाएं एक बार आयोजित की जा रही हैं। माना जा रहा है कि एनसीएफ के ड्राफ्ट के बाद बोर्ड तैयारी में जुट जाएगी। Bureau report, GSTV.
चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग हासिल करने का भारत का ये दूसरा प्रयास है। चंद्रयान थ्री में कई वैज्ञानिकों का अहम योगदान रहा है। कौन है ये सभी महान वैज्ञानिक जिसकी बदौलत से यह मकाम हासिल हुआ है, देखते हैं यह खास रिपोर्ट अंदर की बात में।
दुनिया भर की नजर भारत के चंद्रयान थ्री की लैंडिंग पर है। इसरो के मुताबिक भारत का चंद्रयान थ्री तेईस अगस्त को चांद पर लैंड करेगा। फिलहाल चंद्रयान थ्री चांद की सतह से कुछ किलोमीटर दूरी पर है। इसरो चेयरमैन एस सोमनाथन भारत के महत्वाकांक्षी मून मिशन के मास्टरमाइंड में से एक है। उनके कार्यभार संभालने के बाद से चंद्रयान थ्री, आदित्य पल वन और गगनयान जैसे महत्वपूर्ण मिशनों को गति मिली है। एस उन्नीकृष्णन नायर वीएसएससी के प्रमुख और एलवीएम थ्री रॉकेट के निर्माता है। वह और उनकी टीम मिशन के विभिन्न महत्वपूर्ण पहलुओं के लिए जिम्मेदार है। M Sankaran U R Rao satellite centre में निर्देशक है। यह केंद्र इसरो के लिए भारत के सभी उपग्रहों के निर्माण कराता है।
वर्तमान में शंकरन उस टीम का मार्गदर्शन कर रहे हैं जो देश की जरूरतों का पूरा करने के लिए उपग्रह बनाती है। ए राजराजन एक प्रतिष्ठित वैज्ञानिक है और वर्तमान में भारत के प्रमुख स्पेस पोर्ट श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र एस एच ए आर के निर्देशक है। राजराजन कंपोजिट के क्षेत्र में विशेषज्ञ है। अन्य प्रमुख अधिकारियों में मिशन निर्देशक मोहन कुमार के नेतृत्व वाली एक टीम शामिल है। Bureau report, GSTV.
Joe Biden की भारत यात्रा को लेकर व्हाइट हाउस के प्रेस सचिव कैरिन जीन पियरे ने एक बयान भी जारी किया है। कब भारत के दौरे पर आएंगे अमेरिकी राष्ट्र प्रमुख जो बाइडन, किस समिट में लेंगे भाग और किन मुद्दों पर होगी चर्चा, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
भारत इस समय जी ट्वेंटी देशों की अध्यक्षता कर रहा है। इसी क्रम में भारत की मेजबानी में सितंबर में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। इसमें कई देशों के प्रमुख हिस्सा लेंगे। इस बीच सामने आया है कि अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में शामिल होंगे। व्हाइट हाउस के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जैक सुलिवन ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इस बारे में जानकारी दी। अमेरिका के राष्ट्रपति बाइडन 7 से 10 सितंबर तक भारत का दौरा करेंगे। जो बाइडन की भारत यात्रा को लेकर व्हाइट हाउस के प्रेस सचिव कैरिन जीन पियर ने एक बयान भी जारी किया है। बयान में कहा गया है कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान वे अन्य नेताओं के साथ यूक्रेन संघर्ष सहित कई वैश्विक चुनौतियों पर चर्चा करेंगे। साथ ही बाइडन जी ट्वेंटी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व की भी सराहना करेंगे। बता दें कि जी ट्वेंटी विश्व नेताओं का शिखर सम्मेलन 9 और 10 सितंबर को नई दिल्ली में आयोजित होने वाला है। यह शिखर सम्मेलन भारत में विश्व नेताओं की सबसे बड़ी सभाओं में से एक होने की उम्मीद है। भारत ने 1 दिसंबर 2022 को इंडोनेशिया से जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ग्रहण की थी। ब्यूरो रिपोर्ट, जीएस।
दुनिया ने अफगानिस्तान और इराक में अमेरिका के निशान और चीन की विस्तारवादी नीति के नतीजे बेहद करीब से देख लिए हैं, तो भारत की साख दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। क्या है इसकी मुख्य वजह, देखते हैं खास रिपोर्ट में।
भारत ने पिछले साल यानी 2022 के दिसंबर महीने में इंडोनेशिया से जी ट्वेंटी की अध्यक्षता हासिल की थी। अब 9 से 10 सितंबर तक दिल्ली में जी ट्वेंटी नेताओं की शिखर बैठक नई दिल्ली के प्रगति मैदान में नए बने सम्मेलन भवन में होगी। जी ट्वेंटी से जुड़े अब तक जितने भी कॉन्फ्रेंस या बैठक हुई है, उनमें भारत ने बड़े स्मार्ट तरीके से पिछले 75 सालों में भारत की विकास यात्रा को रेखांकित किया है। जी ट्वेंटी का महत्व इसलिए भी काफी बढ़ जाता है कि इस समूह के सदस्य देशों में दुनिया की कुल जनसंख्या का सड़सठ फीसदी रहता है। सड़सठ फीसदी यह कुछ अधिक ही बड़ा हिस्सा है। वैश्विक जीडीपी में इस समूह का योगदान पिचासी फीसदी है और वैश्विक व्यापार में पचहत्तर फीसदी। इन संस्थान को अगर हमने ठीक से चला लिया और दुनिया को अपना कायल बना लिया तो भारत की धमक पूरी दुनिया में होगी।
नई दिल्ली में जी ट्वेंटी के 18वें शिखर सम्मेलन के साथ ही पूरे साल भर चले सम्मेलनों और बैठकों का अंत हो जाएगा। इसके बाद ही जी ट्वेंटी के नेताओं का एक डिक्लेरेशन जारी होगा और उसी में भारत की भूमिका और नेतृत्व कौशल के जलवे देखने को मिलेंगे कि भारत कितने देशों को अपनी राह पर चलने पर सहमत कर पाया है। Bureau report, GSTV.